हलो फ्रेंड बिल्कम टू माई यूट्यूब चैनल कैसे आप सब आप सब का हमारी यूट्यूब चैनल में स्वागत है दोस्तों अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल उइकान को जरूर प्रिस कर लें ताकि चैनल से रिलेटर सारी वीडियो के नोटिफिकेशन दोस्तों आप तक पहुँश सकें आज की हम इस वीडियो में देखेंगे दोस्तों यह हमारी वीडियो का थर्ड पार्ट है थर्ड शरीज है दोस्तों इक्लास टोयल्थ के पर रहें दोस्तों बेसिक से स्टार्ट किया है बिल्कूर यह थर्ड पार्ट है हमारा तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अगर पहली बार हमारे चैनल पर आये हैं तो दोस्तों आएंड वीडियो को सेर कीजिए आपको एक भी रुपय कहीं पर फे नहीं करना पड़ेगा घर बैठे आप पढ़ाई कर सकते हैं तो चलिए आप देखते हैं एंटी ग्रेशन से दोस्तों क्लास्टोयल का है मोस्ट यानि इसे एंटी डेरिवेटिव भी कहते हैं तो इसमें हमारे प्रीविएस वीडियो के दो को सॉल्व किया रहा है चलिए यहां पर भी देखते हैं बेसिक जो कॉंसेप्ट है दोस्तों इंटीग्रेशन के जो भी बेसिक कॉंसेप्ट है उनको कवर करते हैं और समझाते भी है प्रॉपरली दोस्तों इस वाले कुश्चन का सेलूशन हमने प्रीविएस वीडियो में कर रखे हैं फुस्त प्रीविएस अगर नहीं किये देखा है आपने तो प्री यह डर दोनों चैनल समय धोस्तों दो है उस्हां दीजीएगा आप मारे लक्षार और चैनल को डोस्तों नच अजो कोरवा का दोस्तों चैनल है तो प्लीज चैनल को दोनों चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे दोनों पर आते हैं हमारे चैनल पर दोनों पर वीडियो अप्लोड होती हैं दोस्तों इसमें हमारे मैथ और साइंस से डिलेटेट वीडियो अप्लोड होती हैं और इस वाले चैनल पर दोस्तों हमारे सभी classes की वीडियो अप्लोड होती है तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा चलिए देखते हैं स्टार्ट करते हैं क्या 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 बेसिक कॉंसेट है दोस्तों कैसे हम इसा भी questions को solve कर सकते हैं तो चलिए फर्स्ट questions का solution अबने बताया दोस्तों previous वीडियो में uploaded है अगर नहीं है तो आप open कर सकते हैं इसको क्या करना था open कुछ नहीं दोस्तों only integrate a minus b के formula से दोस्तों open करना था a minus b के formula के whole square formula से open करना था दोस्तों यहां पर आपका under root x आ जाता अंडर root x का whole square हो जाता दोस्तों और minus क्या होता प्लस हो जाता प्लस under root x का 1 by under root x का whole square यहां पर भी होता दोस्तों और minus 2 into under root x होगा और दोस्तों under root x होगा यह 1 by under root x होगा, यह दोनों cancel out हो जाएंगे दोस्तों, क्योंकि 1 divide में है जानतीजिएगा और under root x का x की value क्या होती है दोस्तों, आप जानते हैं, x होती है इसकी value क्या आ जाती है, 1 by x आ जाती है, I hope सभी को clear हो गया minus 2 आ जाता दोस्तों, बस इसी functions को आपको क्या करना था, integrate करना था, बिल्कुल simple है, integrate करना था, मैंने already बताया था, integrations के कुछ फार्मूले होते हैं, यहाँ पर क्या use करना है, x की power yen का integrations आप जानते हैं, कैसे किया जाता है दोस्तों, power में one add हो जाता है और formula क्या होता दोस्तों, x की power yen plus one हो जाता है, और नीचे क्या हो जाता है, yen plus one ही आ जाता है इसी तरह one by x का अगर integrations करना है, दोस्तों, one by x का integrations अगर आपको dx के respect में करना है तो इसका formula हमने already previous वीडियो में दोस्तों, cover कर रखा है प्लीज, एकर वीडियो को नहीं देखा तो आप देख सकते हैं, इसका होता है ln x हो जाता है दोस्तों, तो चलिए, यहाँ पर क्या हो जाएगा x square divided by 2 हो जाएगा plus ln x minus 2 x2 का दोस्तों, किसी भी constant का integrate करते हैं, जिस functions के साथ करते हैं दोस्तों, जिसके respect में तो इससे अच्छा है, इसमें भी आपको समझ में आ गया होगा, बिल्कुल simple way में बताया है दोस्तों, अगर आपको नहीं आया तो previous वीडियो में जाकर आप playlist में देख सकते हैं, इसके जो second part आया था दोस्तों, उसमें आपको completely solutions और भी अच्छे तरीके से समझाया गया है, तो चलिए, अगले questions की ओर चलते हैं दोस्तों, इसमें दो questions most important दिये गए हैं, इनका आपको integrations करना है, तो देखते हैं कौन कौन से questions हैं, first questions आपको दिखाई ही पड़ रहा होगा, यह वाला questions दोस्तों कौन सा है, integrations x cube x cube है दोस्तों, plus plus 5 x square x square minus 4 divide by क्या है दोस्तों, x square है और किसके respect में, x के respect में आपको integrations करना है तो पहले क्या करना, इस types के questions को solve करने से, पहले आपको याद होना चाहिए दिखाई दिखाई है, दोस्तों क्या करना है पहले इसको split the term कर देना है आप इसको क्या करेंगे, दोस्तों split कर देंगे हर एक terms के साथ, आप देख रहे हैं split करने के बाद क्या मिलेगा, देखे फाइनर से क्या मिलेगा आपको दोस्तों integrations बताइए x cube को अगर हम x square से divide कर देंगे और plus 5 x square को भी x square से divide कर देंगे minus 4 को भी आना चाहते हैं दोस्तों आप यहाँ पर lcm ले ले लिजी lcm क्या आजाएगा, x square आजाएगा, आपको यही functions मिल जाएगा, यहीं इसको हमने split कर दिया, split करने के बाद आप देखेंगे x square x cube कर जाएगा, दोस्तों यहाँ पर x square cancel out हो जाएगा आपको solve करने में बिल्कुल simple हो जाएगा तो देखें क्या मिलेगा दोस्तों, यहाँ पर बिल्कुल क्या मिलेगा functions, अगला functions मिलेगा दोस्तों, integrations x cube को आपने यहाँ पर x की power 3 थी, x की power 2 से cancel out कर दिया, तो कितना बचेगा दोस्तों, only x बचेगा, और plus क्या बचेगा दोस्तों, 5 बचेगा, and minus 4 divide by x square बचेगा, I hope सभी को clearly समझ में आगया, dx आगया दोस्तों, हमने यह भी बताया था, अब यहाँ पर directly आप integrate कर सकते हैं, 1 by x square को दोस्तों क्या लिख सकते हैं, 1 by x square को आप लिख सकते हैं, x की power minus 2, directly आप integrate कर देते हैं, अब यहाँ पर x की power minus 2 का integrations करेंगे, क्या हो जाएगा दोस्तों, x की power minus 2 plus 1 add होगा, और नीचे भी minus 2 plus 1 होगा, तो आप इसको solve करेंगे दोस्तों, तो क्या मिलेगा, बताइए, आपको मिल जाएगा दोस्तों, x की power minus 1 divide by, बताइए, minus 1 ही तो बचेगा, क्योंकि minus 2 से plus 1 add होगा, दोस्तों, minus 1 हो जाएगा, यह minus आगे आजाएगा, तो यहाँ पर आप इसको आसानी से लिख सकते हैं, देखिए, चलिए, step by step करते हैं, x का क्या करेंगे दोस्तों, x का आया दोस्तों, आप देख सकते हैं, 1 by x square का integrations आया है, minus x की power minus 1, I hope सबको clearly दिखावी पड़ रहा, यही तो आया है दोस्तों, यहाँ पर जो हमने लिखा है, तो बस इसी को solve गई, इस minus से यह minus, दोस्तों, क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो आप आसानी से इसको क्या कर सकते हैं, प्लस लिख देंगे, तो final answer आपका क्या हो जाएगा, दोस्तों, x square divided by 2, plus 5 x, minus minus plus 4, अब दोस्तों, x की power देहन दिजिए, x की power minus 1 है, इसको आप 1 by x तो लिखी सकते हैं ना, 1 by x लिख सकते हैं, तो बताएगे, x की x divided by, 4 divided by x, आप आसानी से लिख सकते हैं, तो आपका final answer, plus c add कर दीजिए, final answer दोस्तों, क्या आएगा, ये आपका आएगा, यह आपका आएगा, clear हो गया होगा, I hope सभी को समझ में आ गया है, बस इसमें कुछ नहीं करना था, दोस्तों, आपको सभी functions को split कर देने थे, एक-एक functions के साथ में अलग-लग कर देना था, आपने यहाँ पर किया, ध्यान दीजिए, x की power cube थी, second district में यहाँ पे, x की power cube थी, तो cube को आपने x square से divide किया, तो दोस्तों, बताईए, 3 power है, उपर 3x है, नीचे 2x है, तो 2x कर जाएंगे, तो only x ही बचेगा, यहाँ पे 5x square था, नीचे भी x square था, दोनों cancel out होकर 5 बचा, minus 4 by x square था, अब भी 1 by x square का integration कैसे की है, हमने यहाँ पे बताया, दोस्तों, दोस्तों, यह आपका final answer होगा, second questions का, यह second questions का final answer क्या आएगा, दोस्तों, यह आएगा, I hope सभी को clearly समझ में आ गया होगा, अगर नहीं आया तो please comment में पूछ सकते हैं, और हमारा दोस्तों, वर्टसप नंबर है, अगर आपको किसी भी problem, कोई भी questions में problem है, दोस्तों, तो आप आसानी से, WhatsApp नंबर कर सकते हैं, इस पे, 303101 है, तो यह हमारा academic का number है, दोस्तों, आप किसी भी questions, किसी भी class में है, आप उस class की academic में, academic में हमारे दोस्तों, online classes में admission ले सकते हैं, आप आसानी से पढ़ाई कर सकते हैं, तो प्लीज, live classes चलती हैं, video classes चलती हैं, तो प्लीज चैनल को subscribe जरूर कर लीजेगा, जिससे सभी important questions के notification साब तक पहुँच सके हैं, यह guarantee हमारे रहेगी, दोस्तों, math में 100% number लाने की, आपकी responsibility हम पूरी करवाएंगे दोस्तों, बस आपको केबल क्या करना है, continuous classes करनी है, चलिए, यह समझ में आगया होगा, चलिए अगला questions देखते हैं, यह वाला question last वाला है दोस्तों, last वाले questions में क्या apply करेंगे, कौन सा fundamental apply करेंगे दोस्तों, इस पर हम solve कर लेते हैं, चलिए, यहाँ पर last question में आपको दिखाई पढ़ रहा होगा, क्या functions दिया हुआ है दोस्तों, integrations, ध्यान देजे, क्या दिया हुआ integrations, x cube minus x square plus x minus 1, क्या दिया है दोस्तों, integrations दिया है, x cube minus x square plus x minus 1, divide by क्या है दोस्तों, x minus 1, इसी तरह पहले questions की तरह, इस questions की तरह दोस्तों, इसमें भी हम क्या करेंगे, split करेंगे, functions को break करने के कोशिस करेंगे, x minus 1 जो है नीचे से हट जाए दोस्तों, कैसे हटेगा, चलिए देखते हैं, step by step, यहाँ पर क्या है दोस्तों, dx है, इसको भी आप open करेंगे, यानि हम क्या कर सकते हैं दोस्तों, अच्छा यहाँ पर बताईए, देखाई पढ़ रहा होगा, x cube minus x square, क्या हम यहाँ से, आपको functions यह दिखाई पढ़ रहा होगा, दोस्तों, x cube minus x square, दिखाई पढ़ रहा होगा, plus x minus 1, divide by x minus 1, यही तो आपको functions दिया है दोस्तों, I hope यही functions आपको दिया है, तो बताईए, इसको क्या कर सकते हैं, यहाँ पर हम अगर x common ले ले लेते हैं, ध्यान दिज़े, x square common ले ले लेते हैं, क्या बचेगा, x minus 1, बचेगा एक bracket में, दूसरे में क्या है दोस्तों, इन दोनों में तो जैसे था, वैसे हमने एज़टिस इसको x minus 1 लिग दिया, नीचे क्या था दोस्तों, x minus 1 था, clear, अब इसको हम क्या करेंगे, split कर देंगे दोस्तों, split कर दीजे, देखिए क्या हो जाएगा, split करने के बाद क्या मिलेगा, x square, और क्या हो जाएगा दोस्तों, x minus 1, x minus 1, divide में क्या करेंगे दोस्तों, x minus 1, यहाँ पर split कर देंगे, और plus x plus 1, sorry, x minus 1 है दोस्तों, x minus 1, इसे भी split कर देंगे, divide किसे करेंगे, x minus 1 से, clear, x minus 1 से आप divide कर देंगे, के ध्यान दीजिएगा clear हो गया I hope सभी को अब बताइए यहां पर x-1 है cancel out यहां पर भी x-1 है यहां पर भी x-1 x-1 cancel out होकर आपको final answer क्या मिलेगा दोस्तों x square plus 1 यह तो cancel out होकर क्या दे देगा दोस्तों 1 करेगा यह भी 1 हो जाएगा यानि x square plus 1 आपको क्या मिलेगा solve करने के ब बात कितना simple question हो गया आपने देखा तो चलिए अब आपको integration किसका करना है दोस्तों x square plus 1 का integration करना है dx की respect में बहुत ही simple x की power n का formula apply कर देना है दोस्तों बिलकुल simple है I hope यहां पर समझ में आ गया होगा दोस्तों हमने क्या किया था कुछ नहीं दोस्तों आपको only common लेना था क् x cube minus x square से हमने x square common ले लिया बिलकुल clear है उसके बाद आपने split कर दिया हमने इसको split functions में लिख दिया रैस तेनल करके split में अलग लग कर दिया denominator को सबके साथ में अलग लग कर दिया दोस्तों बस आपको final answer final यह मिला है अभी answer देखना है दोस्तों अब आपको integration कितना करना यह दूस्तों इसको आपने solve किया तो क्या आया दोस्तों final answer क्या आया था solve करने के बाद यह solve करने के बाद आया है integrations x square प्लस 1 integrations x square plus 1 dx आया है अब आप इसको integrate कर दीजिए बताइए क्या होगा x square क्या होगा x square plus 1 divide by 2 plus 1 plus x 1 का क्या हो जाएगा x के respect में दोस्तों धान दीजिए 1 का x हो जाएगा यहनि dx का क्या हो जाता है x हो जाता है x हो जाएगा clear final answer क्या मिलेगा x की power 3 divide by 3 plus x plus c c आप add कर देंगे क्याकि final जब answer लिखते हैं integration अटा देते हैं तो constant को add कर देते हैं आपका answer clear हो गया x की power 3 divide by 3 plus x plus c इस question का solutions क्या है दोस्तों इस question का solutions यह है I hope सभी को clearly समझ में आ गया होगा कोई भी doubt है तो आप बिल्कुल sorry दोस्तों comment में पूश सकते हैं कोई भी हो दो कोई भी questions आपको जानना है तो दोस्तों comment box में आप पूश सकते हैं I hope किस questions clearly समझ में आ गया होगा most important questions था दोस्तों अगर बात करें class 12 का जो भी है जो भी student class 12 में है दोस्तों please वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें 11th class के student और 9th 10th class के student 8th तक के वेस्चे इस चैनल से जुड़ सकते हैं दोस्तों यहाँ पे आपको दोस्तों completely सभी class की math की video science की video completely आपको available हो जाएंगी तो आपको कहीं पे जाने की जरूरत नहीं है दोस्तों please आप हमारे साथ continue कीजिए परड़े एक दिन में ध्यान दीजिए यह आपको completely video available है आप जाके playlist में देख सकते हैं आपकी exercise 7.1 जो है दोस्तों exercise की बात करें 7.1 के सभी questions के completely solutions आपको available है तो I hope कुछ video पसंद आई होगी तो please channel को subscribe जरूर कीजिएगा and bell icon को जरूर प्रेस कर लिजिएगा thank you for watching this video दोस्तों most important questions हमने जो consider किया है अगले जो part है दोस्तों video थोड़ा लंबी हो जाएगे जिससे आपको थोड़ा सा problem हो सकती है ज़्यादा time consume करना परता है दोस्तों आपको channel को subscribe जरूर कीजिएगा